तो आज है हम लोग का दूसरा दिन टोर का और हम लोग ये बड़ोदरा आके ये दूसरा ही दिन है और कल हम लोग आने वाले थे Statue of Unity लेगिन नहीं जा पह है किसी किसी के नहीं लेद कल मोधी जाए थे और स्टेची अब उनिटी ने आज अपना दस साल पूरा किया है इनावरेट हुआ था 2013-31 ऑक्टोबर को सरदार बलाभाई पटेल का बड़े के दिन और कल था उनका बड़े कल शायद आते तो और अच्छा लगता लेकिन कल टूरिस्टो के लिए नहीं खुला था एरिया और के लिए गूमने के लिए काफी बहतरीन है लेकिन अगर आप इस एरिया को आएंगे नर्मदार इवर के उपर जो बना है काफी बहतरीन है और सब्सक्राइब काफी खुबशूरत है मतलब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ आएंगे और स्टेच्व यूनिटी घूमेंगे इसके साथ साथ जो भी अर्मेर्मेंट सेट किया गया है लोगों के लिए जैसे कि ग्लो गार्डन है यहां पे डानेसर पार्क है और उसके साथ साथ सब्सक्राइब करके रखा गया है तो यह देख सकते हैं काफी खुबशूरत एरियास में यह फैला हुआ है रिवर बैंक अप नर्मदा सब्सक्राइब तो जब यह बन रहा था शुरूत के दिनों में तो लोग काफी क्रिटिसाइज कर रहे थे कि इतने बड़े पैमाने मे इतना बड़ा इंवेश्मेंट क्यों हो रहा है सिर्फ एक स्टेच्व पे लेगिन अगर आप फिलहाल पे सब एरियास को देखेंगे तो बहुती बहतरी नर्मार्मेंट सेट किया गया है टूरिजम के बेस पे और यहां पे आप नर्मदार नदी को भी देख सकते हैं कितना हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे तो उन्होंने तहे जान से और तहे दिल से देश की सेवा कि थी लेकिन मेरे को ऐसा लगता था पहले भी कि सरदार बल्लब भाई पटेल का औरा जो है अन्डरेटेड रह जाता है या फिर उनकी जो पोजिस्निंग थी में भी पोलिटिकल भी मेरे को नहीं पता उतना साथ जो पोलिटिकल बेस्ट या बैग्राउंड से आते हों उनको ज्यादा पता होगा लेकिन वह अंडरेटेड रहा जाते थे और बहुत से एरियास में उनको क्रेडिट में दिया जाता था जैसे कि जब इंडिया इंडिया ने इंडिपेंडेंस लिया अग्रेजर से उसके बाद ही टुकडो में थी सारे देश मतलब इंडिया के अंदर ही काफी स्टेट्स थे और वह एक कंट्री नहीं थे तो सरदार बल्लब भाई पटे ली थे जो उनको एक वन कंट्री के मदलब प्लैन पे उनको ले के आए और फिर हमारा भारत बना तो सल्यूट तू दिस मैन की उनको यह डेडिकेट किया गया और काफी अच्छी बात है यह है एसकलेटर जो कि आप आराम से बिना नॉर्मल वाक किये भी जा सकते हैं और गुजराटी म्यूजिक कुँजिके वह कि हर आटिस का काम होता है अपने आर्ट को डिटेल में बनाना लेकिन देख सकते हैं डिटेलिंग में जो बना सकता है ना क्षिण बात में तो नाम तो नहीं पता अ कि जिन्हों ने इसको बनाया यह वह गुगल में देख लीजिए पर धर मैं बता तूंगा तो यह है पूरा नीचे का हिस्सा कितना आप उच्छा है देख सकते हैं 182 मिटर आखे चोंदिहा जा रही इतनी गर्मी में वाटर स्प्रिंकल्स हो रहे हैं वहां पर और यह पुरा कवरेज है कि वह सर्दार सरोवर डेम बला भाई पटिल के नाम पर ही रखा गया है कि हम लोग आया है स्टेच्व अबिनिटी के नीचे 380 वे एफटेवल प्राइस में आप ले सकते हैं बहुत ही बैतरीन और यह आप चैस्ट तर जा सकते हैं है कि यह आप देख सकते हैं है एंसम लग रहा हूं है अंदर का इलागा आप दे सकते हैं कि खुबसुत्ति से सजाए गया सल्दार बला भाई बटिल का बहुत ही बड़ा कि सर का एक कुश्चर है और यहां पर वह से बनाए गया है यह म्यूजियम का हिस्सा है यहां से आप 380 में आप देख सकते हैं बालकोनी से भ्यू आप लिव्ट से आ सकते अंदर और कावी बहतरी ना जारा देख सकते हैं उपरा कि यह 135 मीटर पर स्थित है यह आल्मोस्ट आल्मोस्ट हम लोग चाती तक हैं स्टैचू की अब अंदर का अगर देख पा रहे हैं तो देख अब स्टाटिट में मैं सोच रहा था कि इसको को सत सीमेंट से बनाए गया मैं बढ़ा का तो पता चला कि यह अब च्पाव्ध extr limit तो पिर अगच्छली तो भू धिमाग है मैं भूल गया था कि इतना वजन कैसे इतना उपर तक लाएंगे लेकिन फिर मैं जब बात में पढ़ा कि इसको पता चला कि स्टील में बनाए गया मतलब मेटल में मनाए गया और यह देख सकते हैं आप यह कितना सुंदर और बहतरीन है अल्मुष्ट अल्मुष्ट हम लोग उसे रेयस अलों कि जाए है अगया है है तो देखिए 135 मेटर में जाटता है आज हूं कि वहाँ सरदार सरोबरब्ल में वहाँ पे नर्मा ना देखिए। अगर आप नहीं देख पा रहें तो उस तरफ है जो मैं पहले बता रहा था कि मतला वही यहाँ पे लिखा गया है मैं पूरा exact number तो नहीं पता था मैं भूल गया था यहाँ पे लिखा है कि जैसे कि भारत में 550, 550 से अधिक रियाशतों और 10 से अधिक British सासित प्रांथ और यहाँ पे लिखा है जैसे देखिए यहाँ पे राजा महाराजा 1947 से पहले सम्मिलित होने के लिए सहमत होते तो उन्हें प्रिवे पर्ष का अधिकार दिया जाता अच्छा तो सरदार एक कुशल राजनितिक थे मितरतापुन और शांतिपुन धंग से चर्चाओं के माध्यम से लगभख सभी भरत्य साश्रकों को भारत में सम्मिलित होने के लिए राज किया गया यदि वे अपने राज्य के रक्षा बिदेश मामले और संचार को भारत सरकार को सौपते तो अपनी मीजिस संपती और साही किताब कायम रख सकते थे यदपी वे अपने सासन के अधिकार गवा देते नए राश्रके सहनिर्माताओं के रूप में राजा महराजों ने सरदार के अनुरोद को मान लिया और कुछ राजियों ने कठिनाई प्रस्तुत की बलाबाई पटेल ने धृड़ता से उनका समाधान किया वही बता रहा था आपको तो पहले का जो भारत का स्टेट्स जो थे उनका क्या डिवान रहा था यहाँ पे आप देख सकते हैं बुरी तरह से सही से पाकिस्तान जो मांग किया था अपने कंट्री के लिए नौर्थ इस्ट और नौर्थ वेस्ट और जो मूल भारत यह राज्ये थे उनका भी डिफ्रेंशेट किया गया है और जो ब्रिटिस इंडिया था उनका भी डिफ्रेंशेट किया गया है और यह अभी का यहां लोगों ने क्या-क्या चुकाया है उसके उपर बेश्ट है प्राइस आफ फ्रीडम फ्रीडम की कीमत मलब जो आजादे की कीमत बहुत होती है आप यह देखके अंदाजा लागा सकते हैं जो हालत रही होगी उस वक्त लोगों की और उस दोरान जो भी उन्होंने सहे होंगे आप समझ सकते होंगे तो देखिए वहां पे अंकीत अंकीत का भी आगया आशिस का भी आगया जो वहला मेरा अच्छा उसका अच्छा उसके यहां पर दो आशिस हैं यह चोटा वाला यह मैं हूं तो यह मेरा है और मेरा वहां पर तो जैसे कि मैंने पहले बता रहा था कि 2013 31 ओक्टोबर को यह स्टार्ट हुआ था बनना लेकिन कंप्रीट था था चौदा था कंप्रीट हो गया तो इनागूरेशन वहा था था जिसको प्याम मोदी ने आकर इनागूरेट थिया ना और अब लगभण कितने 6 साल होग हैं कामडी पढ़िहा था जोए था था रहे और परिया एंबार्मेंट है आप भी आये देखिए कितना बहतरी जगा हैं सिर्फ यही नहीं इसके साथ साथ इतने गारेंस हैं इतने पार्क्स हैं आपको मजाई आ जाए तो यह जो बदा रहा था कि यहां पर टेकनोलोजी का बहुत ही बहतरी इस्तमाल किया गया है जब आप बहुत लोग सोचते हों कि लेकिन बहुत ऊजी है यहां पर आना और काफी अच्छा ट्रांस्पोटेशन का भी सुविधा है और सभी आ सकते हैं बच्चों से लेकर बूर को और हां मैं यहां पर आज आया तो एक चीज नोबिस क्या कि यहां पर बेबी कियर जोन भी है आप यहां पर अंदर जो इसका म्यूसियम है आप अल्मोस्ट जो भी इंडिपेंड़न के दौराग जो भी हिस्ट्री है आप पढ़के देख सकते हैं आप एक मूसियम है और ओडियो बुक्स है और थेटर्स भी है आईए एंज़ॉइट जो एंज़ूइट जो एंज़ू कुण समय है और पहन कहां से आप ढoga ही इंडियोग है और जह है और जो जो एंज़ूइट आप इंडियोगा और शेल कर में तो खैर ज्यादा ही वहाँ पे आप समझ सकते हैं कितना रेट होता है तो बाहर यहां पे नॉर्मल ढावा भी हैं सारी कम्यूनिटी के लोग आकर खा सकते हैं जीली हम लोग तो यहीं खाएंगे उतना पैसा होता तो बाहर ही जाता है सिद्धा तो यह है एक सो बीस रुपय का अनलिमिटेट खाली छोले की सब्जी यह सेफ्ट तो एक्सप्रियंस काफी सही था स्टेश अव यूनिटी का और आप हर चीज आपको हर चीज मिल सकती है यहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी आपको खाना पिना अगर भी चाहिए तो पासी में रेश्टरॉंट सब है और पानी की अंदर तक सुभिधाये हैं तो कभी के भी आएए और एंज्योई कीजिए और टाडाए